सुशान सिंग राजपूत की हत्या के बाद कई चीज़े बाहर निकल के आई हैं कुछ मैंने इंटर्विउस पढ़े हैं कुछ डिरेक्टली भी बात की है तो उनके पीता जी का कहना है कि वह फिल्म इंडस्ट्री में हो रही ही टेंशन के करके बहुत जादा परेशान थे तो अब मैं आपको बताऊंगी के मुवी माफिय ने नाख की सिर्फ उनको बैंड किया था सिस्टेमाटिक डिस्मेंटिलिंग कैसे कत्रा कत्रा करके उनका दिमाग तोड़ा गया है उनको मारा गया है तो ब्लाइन आइटम आप इसलिए लिखते हैं क्योंकि आप जब मिला हुआ है साइकोटिक है इस तरह से जो की मनाली से डिस्क्रिप्शन पूरी दी जाएगी मगर नाम नहीं लिखा जाएगा 23 ऑगस 2017 को बॉलिवूड लाइफ सुषान के बारे में लिखता है कि वो जब भी सेक्स करता है तो सिर्फ अपने ही गाने सुनता है वो सबसे अठरा अक्टूबर 2018 को डियाने लिखता है कि सुषान्त ने अपनी को एक्टर का रेप किया और वो मीटू के चलते अब जेल जा सकता है और ऐसी ना जाने कितने अंगिनत जूट और यह जो बुद्धी जीवी जूर्रलिस्ट है यह जो चील का हुए गिद है जो मूवी मा आपको पता है उसी राचार सीनिय जर्नलिस्ट ने मेरे खिलाफ एक गिल्ड बनाई इलान किया गया कि इसकी फिल्म को बैंक किया जाए फ्लॉप किया जाए आपको तीन हजार जर्नलिस्ट गैंग अप होते हैं एक अकेली लड़की पर उसकी इमोशनल लिंचिंग करते हैं सरयाम और ये समाज कुछ नहीं कहता है, कानून कुछ नहीं कहता है, मैंने उनको उनके केस कने की कोशिश की मगर एक महिने बाध हो गाएब होगे, मेरी फिल्म रिलिज वह गाएब हो गए, तो मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर यह समाज जिस अन्याय की बुनियात पर खड़ा है और कभी आवाज नहीं आप यह पढ़ते हैं, चटकारे लेते हैं, कभी आपने सोचा है कि कभी नेपो किड्स के बारे में यह क्यों नहीं लिखा जाता है, तो यह अन्याय का फंदा किस इस दिन आपके बच्चों के गले में लटका मिलेगा, आपके गले में लटका मिलेगा, इसलिए जब तालियां बजेगी और सीठियां बजेगी तब आपको पता चलेगा कि क्या गुजरती होगी